Hello students, आज हम सीखेंगे Session 2, Insert and Use Images इस सेशन में हम सीखेंगे हम different different method से Libre Office Writer में image और picture कैसे insert करते हैं पहले हमारा method है drag and drop बैसे इसके different different methods है image को हम directly insert कर सकते हैं drag and drop से कर सकते हैं graphic program से कर सकते हैं scanner से कर सकते हैं जा फिर हम Libre Office Gallery, OpenOffice Gallery से भी image को insert कर सकते हैं पहले हम देखेंगे drag and drop method से यह मारा Libre Office Writer open है जो आप screen पे देख पा रहे हैं उसको मैंने restore किया then देखेंगे हम दे desktop के आपके सामने को पिक्चर पड़ी है means मैंने इस पिक्चर को select किया और mouse की को मैंने hold करने select करने के बाद then मैंने इसको पकड़ के drag करते हुए इस writer window में ले आना है और छोड़ देना है जो देखेंगे इसको मैंने बड़ा किया यह हमारी track and drop method से हमारी जो image है insert इसके अंदर हो चुकी है इसको हम delete कर देगे एक बार then हम देखेंगे insert menu का use करके हम image insert से कैसे हम image insert करते है हमने insert menu में जाना है image पे click करना है then हमने picture की location जिस location पे हमारी जो picture है हमारे system के अंदर computer के अंदर save है तो वहां पे हमने इसको find करना है means हमने यह वाले picture को find किया इसको select करना है open पे click कर देना है तो यह हमारी picture इसके अंदर add हो चुकी है then हमारा होता है insert picture using clipboard इसको हम restore करेंगे then हम एक open office window और open करेंगे इसके अंदर क्या होता है source and destination दोनों ही हमारे जो open किये जाते हैं देखिए यह हमारा untitled 2 हमने open किये नया पहले हमारा बात हो untitled 1 था हमने क्या करना है इस picture के उपर click करना है यह picture है हमारी select हो जाएगी जो उपर जो सभी corners पर जो dots आ रहे है square symbols आ रहे है notes आ रहे है और जब जो आ जे इसका it means जो हमारी picture क्या है select है तो इसको आपने जा तो right click कर लो keyboard से control c type कर दो press कर दो तो आपका यह photo है जो picture है वो select हो जाएगी then आपने other writer window में जाना है और वहाँ पे control भी paste कर देना है तो इस वे से भी आप जो picture है insert कर सकते हो then हमारा fourth method आता है picture insert करने का उसका हम बोलते हैं open office gallery से insert के अंदर जाएंगे media के अंदर जाएंगे media में आता है gallery जे आपकी जो library office है उसकी gallery open होगी इसमें different different types की pictures के groups हैं किसे arrows का है bpmn का है bullets का है diagrams का है जो आपकी requirements हैं उस picture के उपर जाओ select करो double click कर दो picture हमारी screen के अंदर add हो जाएगी जा फिर इसको सिधा hold करो और drag drop करके यहां पर add कर लो और अगर आपने flow chart एड करना है flow chart पे जाएए यहां से आपने कोई भी लेना है symbol तो इसको add कर लिजिए वो अपना add हो जाएगा यह हमारा अपसास वाला जो add up चुका है और एक होता है हमारा हम picture को scanner से insert करना हो अगर हमारे पास system के साथ हमारा जो scanner attach है तो हम scanner की help से भी picture को insert कर सकते हैं insert में click करना है और media option पे click करना है then आपने click करना है scan पे click करना है select source में यह अपका तभी dark होगा अगर आपका scanner आपके system से attach है तो यहां पे scanner का नाम दिखा देगा अगर multiple scanner है single है तो भी नाम दिखा देगा तो scanner को select पे click करके scanner का dialog box window open हो जाएगी then आपने scanner पे click करना है तो आपके साथ scanner से picture इस पे अंदर insert हो जाएगी इस तरह आपना different method से pictures को insert कर सकते हैं इसके अंदर और okay student thanks अगर आपको वीडियो अच्छा लगा like वे शेर करें और अगर आप इस channel पे नहीं है तो please इस channel को subscribe करें ताकि आपको आने वाले वीडियो का notification मिलता रहे okay student thanks for watching